आज हम बात करने वाले हैं, अगर आपके पास है Redmi Note 10 Pro या फिर Redmi Note 10 Pro Max या फिर Redmi का कोई और फ़ोन, और यहाँ पर आपके फ़ोन पर कॉल आने पर स्क्रीन पर यानी डिस्प्ले पर शो नहीं होता है, तो ये प्रॉब्लम कैसे ठीक करें। तो इसके लिए आप अपने फ़ोन में सेटिंग्स को ओपन करिए। सेटिंग्स ओपन करके नीचे आइए। नीचे आकर आपको मिलेगा यहाँ पर ऐप्स। ऐप्स पे क्लिक करिए। ऐप्स पे क्लिक करने के बाद ऊपर आएगा मैनेज ऐप्स। मैनेज ऐप्स पे क्लिक करिए और यहाँ पर मैनेज ऐप्स पे क्लिक करके आपके फ़ोन के सारे ऐप आ चुके हैं और यहाँ पर एक सर्च करने का ऑप्शन आएगा, इस पे क्लिक करिए। उसके बाद यहाँ पर टाइप करिए फ़ोन। उसके बाद आपके सर्च में आएगा फ़ोन, इस पर क्लिक करिए। नीचे फोर्स स्टॉप करिए, ओके करिए। ऊपर स्टोरेज पे क्लिक करिए, नीचे क्लियर डेटा पे क्लिक करिए, क्लियर ऑल डेटा पे क्लिक करिए, ओके करिए। बैक आइए, यहाँ पर आएगा नीचे नोटिफिकेशन, इस पे क्लिक करिए और ये आपका चालू होगा शो नोटिफिकेशन यहाँ से। और अगर ये नीचे के ऑप्शन चालू नहीं है तो इन सारे ऑप्शन को चालू करिए। तो इस तरीके से ये सारे ऑप्शन ऑन करने के बाद बैक आइए, फिर से बैक आइए, फ़ोन सर्विसेज पे क्लिक करिए, फोर्स स्टॉप करिए, ओके करिए, स्टोरेज पे क्लिक करिए, क्लियर डेटा करिए, क्लियर ऑल डेटा पे क्लिक करके ओके करिए, बैक आइए फिर से। अब यहाँ पर ऊपर कैंसल पे क्लिक करिए और चेक करिए, अब आपका कॉल आएगा तो आपकी स्क्रीन पर शो हो जाएगा। बट अगर प्रॉब्लम ठीक नहीं होती है तो यहाँ पर मैनेज ऐप्स में आने के बाद ऊपर तीन डॉट पे क्लिक करिए, रीसेट ऐप प्रेफरेंसेस पे क्लिक करिए और नीचे रीसेट ऐप्स पे क्लिक करिए। ये करने से कोई आपका डेटा डिलीट नहीं होगा। तो रीसेट ऐप्स पे क्लिक करिए और उसके बाद आपकी प्रॉब्लम हंड्रेड परसेंट ठीक हो जाएगी। तो इस तरीके से इनकमिंग कॉल अगर शो नहीं होता है आपके Redmi फ़ोन में तो इसे ठीक करें। अगर ये वीडियो पसंद आई तो हमारी वीडियो को लाइक ज़रूर करें।